Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So friends, I am Neha Seti and welcome to Share Market with Neha Seti. बात करेंगे GTL Infra Share के बारे में friends. Friends, इस Share से related एक new update आया है, जो आपके साथ share करना चाहूँगी. Update है, इसके result से related ही और दो good news भी निकल के आई है. So friends, इसका result आने वाला है quarter 4 का, March quarter का 17th of May को. So friends, इन्हों ने official announcement 10th of May को आज ही दिये, कि इनका जो quarterly result है, March का, वो 17th of May को आजाएगा. So friends, जैसे ही result आता है, definitely video के तुरूँ जरूर बताऊंगे कि result कैसा आया, इसके लिए bell button को प्रेस करना मत भूलेगा. Friends, लो इसका आज का जो लो था हो गया है 1.35 तक और हाई बनाया है 1.45 वॉल्यूम आज भी इसमें करोर्स में था. Friends, शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है, because, but friends, इसी इसी शेयर में नहीं, सभी शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है. Reason, market के sentiments negative हैं. बात करेंगे 5G related कोई news आई है, तो yes, friends, definitely आई है. एक news है कि put entire 28 GHz band up for sale and no interface issue. So friends, 28 GHz वाला band है, यह 3,000 करोर में sale होने की जगा. थोड़ा सा issue, थोड़ा सा sale में, मतलब कम में यह sale हो सकता है, और वो हो सकता है, friends, 2,000 करोर में. तो यह positive news है, 5G से related, and friends, 5G जो auction है, 5G spectrum को जो auction है, आपको early June में देखने को मिलेगा. Gtl Infra बहुत नीचे जा रहा है, बहुत लोग पैनिक है, but analysts अभी भी 80% इसको buy का suggestion दे रहे है, 17% sell का दे रहे है, और 3% gold का दे रहे है, पैनि स्टॉक में हमेशा अदना investment कीजिए, जितना आप risk ले सकते हैं, उसके जादा पैनि स्टॉक में मत investment कीजिए, अदर्वाइस आप ही पैनिक होगे, और हमेशा profit आने के बाद, अगर आपका capital amount हमेशा निकालके आप उसको long term के लिए छोड़िए, आपको टेंशन ना हो, तो फ्रेंट जो लोग आप इसको 2.50 पर लेके बैठे तो अभी बहुत huge loss में होंगे, उन्हें patience रखना चाहिए at least तब तक जब तक 5G नहीं आता, लॉस्ट फ्रेंड लॉस्ट बुक करने से अच्छा है तब तक वेट कीचे जब तक 5G लांच ना हो जाए, 5G लांच होनी की डेट आपको बता दी थी, August से September के बीट में 5G लांच होगा, तो फ्रेंट इसका रिजल्ट आने वाला है 17 मही को, देफिनेटली वीडियो के तुरू जरूर बताऊंगे एंड इस वीडियो इस अगें ओल्नी गोड एज्जुकेशन अपरपस अपनी हार्डन मनी हो, कहीं पे भी इन्वेस्मेंट करने से पहले कुछ से रिसेच फ्रेंट जरूर कीजे, थांक्यू सो मच्छ